नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। अभी कई राज्यों में ग्राम स्तर के त्रिस्तरीय पंचायती इलेक्शन शुरू हो गए हैं, तो कई लोग सवाल पूछ रहे हैं कि मैं ग्राम स्तर की चुनाव की तैयारी करना चाहता हूं, क्या-क्या चुनौतियों का सामना मुझे करना पड़ेगा, क्या-क्या समस्याएं आएंगी ग्राम स्तर की चुनाव की तैयारी करते समय, आप उसके बारे में थोड़ा सा मुझे गाइड करिए। वैसे तो मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियो इस टॉपिक पर बना, बना रखे हैं जिसमें हमने बात की है कि ग्राम स्तर पर जब आप चुनाव लड़ते हैं तो किन-किन समस्याओं का सामना करना है और कैसे तैयारी करनी है, स्पेशली उन पर बात की है। इस वीडियो में मैं उन चुनौतियों के बारे में बात करने वाला हूं जो चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा और क्यों मैं अक्सर ये कहता हूं कि ग्राम स्तर का चुनाव जीतना मुश्किल है और सांसद बनना आसान है, ऐसा मैं क्यों कहता हूं, मैं उस पर बात करूंगा। क्योंकि दोस्तों राजनीति में जब आप राजनीति तैयार करते हैं, राजनीति की शुरुआत करते हैं, अक्सर हमें सिखाया जाता है कि पहले नीचे से आगे बढ़िए, पहले एक कदम दो कदम चलिए, पहले नीचे ग्राम स्तर का चुनाव लड़िए, फिर ब्लॉक स्तर का चुनाव लड़िए, फिर जिले स्तर का चुनाव लड़िए और फिर आकर के विधायक या सांसद की तैयारी करिए। जबकि सच्चाई इससे उलट है, जितना चुनाव छोटा होता जाता है चुनाव उतना जीतना मुश्किल होता जाता है। और कई लोगों को ये बात सुनकर शायद अजीब लगेगा, बट ये सच्चाई है। जितना नीचे स्तर का चुनाव होगा उतना ज्यादा चुनौतियां होंगी, उतना ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, उतना ज्यादा टफ होगा उस चुनाव को जीतना। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं और क्या-क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा यदि आप ग्राम स्तर का चुनाव लड़ने जा रहे हैं, ग्राम प्रधान का या ग्राम समिति के सदस्य का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। सबसे पहली चीज तो ग्राम प्रधान के स्तर पर या ग्राम स्तर पर क्या होता है, लिमिटेड वोट होते हैं। अगर बड़ा गांव है तो 10, 12, 15 हज़ार वोट भी हो सकते हैं। अमूमन 2, 3, 4 हज़ार, 5 हज़ार का एक ग्राम सभा होती है जिसमें इतने वोट होते हैं। अब वहां पर ज़्यादातर लोग एक दूसरे को जानते होते हैं, ज़्यादातर लोग इतने परिचित होते हैं कि सबको पता होता है किसकी आइडियोलॉजी क्या है, कौन किसको सपोर्ट करने वाला है, किसकी सोच कैसी है। और जो उम्मीदवार खड़े होते हैं वहां पर जातिगत समीकरण बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, क्योंकि लोग जनरली अपनी जाति का, अपने धर्म का या किसी का बड़ा कुनबा हो, बड़ा खानदान हो, जिसके वोट ज़्यादा हो, उन, उन परिवारों को सपोर्ट करना पसंद करते हैं, अपनी जाति धर्म के लोगों को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। अब मान लीजिए कहीं पर फॉर एग्जांपल एससी डोमिनेट करता है किसी एरिया में, तो वहाँ पर वो लोग चाहेंगे कि एससी ही उम्मीदवार जीते। कहीं पर मुस्लिम हो सकता है डोमिनेट करता है तो चाहेंगे मुस्लिम जीते, कहीं सिख डोमिनेट करता है तो चाहेंगे सिख जीते। ये अब क्या होगा, नीचे की लड़ाई में धर्म जाति के समीकरण बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन जाएंगे। अब अगर मान लीजिए आपकी जाति या धर्म के ज़्यादा वोट नहीं है तो आपकी जीत की संभावना कम हो जाएगी, या तो आपको कुछ इस तरह के समीकरण बनाने पड़ेंगे कि दूसरी जो जाति धर्म के लोग हैं उनका वोटों का ध्रुवीकरण ना हो और आपके वोटों का ध्रुवीकरण हो और लोग आपकी तरफ आ जाएं। और क्योंकि वहाँ पार्टी का सिंबल नहीं होता है, पार्टी से चुनाव आप नहीं लड़ रहे होते हैं, तो वहाँ पर पार्टी की कई बार भी बैरियर टूटते हैं। हो सकता है कि जिस व्यक्ति ने लोकसभा या विधानसभा में किसी पर्टिकुलर पार्टी को आइडियोलॉजी देख करके या किसी नेता को देख करके वोट किया हो, ग्राम स्तर पर, लोकल लेवल पर वो वहां के उम्मीदवार को देख करके अपनी आइडियोलॉजी को बदले और आइडियोलॉजी के बाहर जाकर के भी वोट करते हैं लोग।
क्योंकि वो बहुत छोटे स्तर का चुनाव हो जाता है। अच्छा, वहाँ लहर नहीं बना सकते आप, चाह कर भी लहर नहीं बना सकते, क्योंकि लहर बनाने जाएंगे तो लोगों को पता चल जाएगा कि आप लहर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, एक्चुअल में लहर नहीं चल रही है। शेडो कैंपेनिंग आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि शेडो कैंपेनिंग करने के लिए आपको थोड़ा बड़ा एरिया होना चाहिए जहां पर छुप करके प्रचार किया जा सके और सामने वाले को पता ना चले कि आपके लिए कोई छुपा प्रचार कर रहा है या आप खुद छुपा प्रचार करवा रहे हैं। या ऐसी सोशल मीडिया, सोशल मीडिया का इम्पैक्ट लोअर चुनाव में बहुत कम हो जाता है, क्योंकि वहां पर सोशल मीडिया से ज़्यादा लोग आपस में बात करना, मिलना पसंद करते हैं। और आप चाहे सोशल मीडिया पे कुछ भी कह लीजिए, आ, किसी के बारे में कोई अफवाह उड़ा लीजिए या कोई ऐसा बयान ले आइए कि उसने बयान दिया नहीं दिया, वो सब सामने आ जाएगा। तो वहाँ पर ज़्यादा हाइप नहीं किया जा सकता किसी भी चीज़ को। और जब इंडिविजुअल एक एक व्यक्ति को जानते होते हैं तो मैन टू मैन मार्किंग को आपको फॉलो करना पड़ता है, मैन टू मैन मार्किंग की रणनीति सीखनी पड़ती है, और जिसकी मैन टू मैन मार्किंग रणनीति ज़्यादा स्ट्रांग होती है वो चुनाव वहाँ निकाल भी लेता है। इसी तरह से आपको जब पैम्फलेट्स डालने होते हैं, पोस्टर्स बनाने होते हैं, बैनर्स, होर्डिंग लगाने होते हैं, उनका भी कंटेंट आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है। वो वो एरिया स्पेसिफिक या गली के हिसाब से या ग्राम सभा के एरिया के हिसाब से आपको डिफाइन करना पड़ेगा। स्लोगन्स थोड़े बहुत ज़रूर काम आ जाएंगे, होर्डिंग्स पर क्या लिखा गया वो थोड़ा लोग पढ़ने लगे क्योंकि पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो आ, कम पढ़े लिखे या अशिक्षित लोग हैं, साक्षर नहीं है, उनके लिए उनको कन्विंस करने के लिए तरीका दूसरा अपनाना पड़ेगा। और यहाँ पर जब टीम बनाई जाएगी तो टीम बनाने में भी आपको कम से कम तीन महीने पहले अपनी टीम को मोबिलाइज करना शुरू करना पड़ेगा मैन टू मैन मार्किंग के लिए। पुराने बूथ के रिकॉर्ड निकालने पड़ेंगे, उन रिकॉर्ड के हिसाब से किन बूथों पर आपको लग रहा है कि आपकी दावेदारी मजबूत हो सकती है, दावेदारी का क्या आधार है, क्या आप भी जाति धर्म की राजनीति करेंगे या सामने वाला अगर जाति धर्म की राजनीति करेगा तो उसका क्या तोड़ है आपके पास। इन सारे समीकरणों को ध्यान में रख करके ही आप राजनीति ग्राम स्तर की करें, वरना मैं जैसे अक्सर रिकमेंड करता हूं बड़ा चुनाव लड़िए, क्योंकि मान लीजिए फॉर एग्जांपल यदि आपने सांसद का चुनाव लड़ा और आप हार गए तो भी आप विधायक बन सकते हैं, विधायक का रास्ता खुला रहेगा आपका। यदि आपने विधायक का चुनाव लड़ा और हार गए तो कम से कम आप जिला पंचायत सदस्य या आप चेयरमैन का चुनाव या अगर वहाँ कॉर्पोरेशन है तो पार्षद का या मेयर का चुनाव लड़ सकते हैं। अब मान लीजिए आपने ग्राम प्रधान लड़ा और वही हार गए, अब क्या होगा? अब तो आपके पास कोई रास्ता नहीं बचा है, क्योंकि नीचे का चुनाव भी अगर आप हार गए, और कई बार पता है क्या होता है, कई बार जब व्यक्ति पावरफुल होता है, लगता है कि व्यक्ति विधायक सांसद बन सकता है या बड़े स्तर का नेता है, इसकी सोच राष्ट्रीय स्तर की, प्रदेश स्तर की है और इसको रोका जाना चाहिए, तो लोग क्या करते हैं, लोग कई बार जानबूझकर बोल देते हैं आपको, अरे यार तुम सांसद विधायक बाद में बनोगे, पहले ग्राम प्रधान का चुनाव जीत कर दिखाओ ना, क्योंकि उन्हें पता है कि ग्राम प्रधान जीतना मुश्किल होता है। अब जब आप वहां जाएंगे, सांसद लेवल का व्यक्ति, विधायक लेवल का व्यक्ति ग्राम प्रधान लड़ने जाएगा, पूरी पूरी संभावना है वह हारेगा। और जब हार जाएगा तो लोगों को बोलने के लिए एक ऑप्शन मिल जाएगी, ये व्यक्ति सांसद बनेगा, विधायक बनेगा, ग्राम प्रधान तो इसे जीता नहीं गया।
और मैं मैं अक्सर लोगों से पूछता हूँ, क्या मुझे सौ ऐसे ग्राम प्रधानों के नाम बताइए जो आगे चल करके विधायक या सांसद बने हो? सौ भी नहीं है साहब। क्यों? क्योंकि फिर वो वहीं की राजनीति में सिमट कर रह जाते हैं। जब वो व्यक्ति अगर विधायक का चुनाव लड़ता, निगम का चुनाव लड़ता या जिला पंचायत का चुनाव लड़ता तो शायद हो सकता है पूरा गाँव उसको वोट करता। लेकिन जब उसने ग्राम प्रधान का चुनाव लड़ लिया तो गाँव में ही फूट पड़ गई है। और ग्राम प्रधान में भी दस बारह लोग तो ज़रूर खड़े होते हैं चुनाव में। तो दस बारह गुट बन जाएँगे तो डेफिनेटली एक गुट का सपोर्ट या दो गुट का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। अगर आप कल को बड़ा चुनाव लड़ने जाएँगे, पूरे गाँव का सपोर्ट आपको नहीं मिलने वाला है। तो आपको समझना पड़ेगा कि आपको कुछ कुछ लड़ाइयाँ हारनी पड़ती हैं, कुछ लड़ाइयाँ छोड़नी पड़ती हैं, अगर आपको बड़ी जंग जीतनी है तो। तो आप ये तय करिए कि आप किस स्तर के व्यक्ति हैं और उस स्तर पर चुनाव की तैयारी करिए। यदि ग्राम स्तर की चुनाव की तैयारी करनी है तो जो मैंने समस्याएँ बताई, ये सब समस्याएँ वहाँ आएँगी। वहाँ आपको मैन टू मैन मार्किंग से ही रास्ता निकल सकता है। जाति धर्म के समीकरण होंगे ही, उनको तोड़ने का रणनीति बनानी पड़ेगी, एक्सपर्ट एडवाइस लेनी पड़ेगी, एक्सपर्ट्स के साथ बैठकर रणनीति बनानी पड़ेगी। वहाँ पर शेडो कैंपेनिंग या बाकी कैंपेन से ज़्यादा असर नहीं होने वाला है। इसलिए बड़ी बड़ी होर्डिंग लगाकर, पोस्टर, बैनर लगा करके अपना समय, अपना पैसा बर्बाद मत करिए। ग्राम प्रधानी का अगर चुनाव लड़ना है तो ग्राम स्तर पर काम करिए। वो सिर्फ इसलिए काफ़ी है होर्डिंग लगाना, बैनर लगाना कि लोगों को पता चल जाए आप चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन चुनाव जीतने के लिए, क्योंकि दोनों में फर्क है ना, चुनाव लड़ना और चुनाव जीतना। अगर केवल ये दिखाना चाहते हैं आप चुनाव लड़ रहे हैं तो ठीक है, पोस्टर बैनर सब करते रहिए, लेकिन पोस्टर वॉर बैनर वॉर से कोई काम नहीं चलने वाला। अगर आप एक्चुअल में चुनाव जीतना चाहते हैं तो आपको नीचे जाना पड़ेगा, लोगों से मिलना पड़ेगा, लोगों की समस्याओं को सुनना पड़ेगा, उनकी समस्याओं के समाधान, प्रैक्टिकल समाधान देने पड़ेंगे। और कई पढ़े लिखे लोग हैं, आजकल क्रेज हो रहा है लोगों को राजनीति में आने का, तो पढ़े लिखे लोग ग्राम प्रधानी से शुरू करना चाहते हैं। मैं उनसे रिकमेंड करूंगा कि वो अपनी टीम में किसी ऐसे व्यक्ति को तैयार करें जो ग्राम प्रधान बन सकता हो, उसको ग्राम प्रधानी के लिए लड़ाएं, हारे या जीते अपनी टीम को ट्रेन करते रहें और खुद खुद बड़े स्तर के चुनाव लड़ें। कम से कम जिला पंचायत या अगर कॉरपोरेशन है तो कॉरपोरेशन का सदस्य या मेयर का चुनाव लड़िए, और अगर हो सके तो विधान विधायक या सांसद की तैयारी करिए। चाहे दस साल लगे, पंद्रह साल लगे, अपनी टीम को बिल्ड करिए। और आपके एरिया में जितने भी जिला पंचायत लड़े तो जिले में जितने गांव आते हैं उन सभी गांवों पे काम करना शुरू करिए। अगर विधानसभा लड़ रहे हैं तो विधानसभा में जितने गांव आते हैं, कॉर्पोरेशन लड़ रहे हैं तो जितने आसपास के गांव हैं जहां पर आपको लग रहा है कि कॉर्पोरेशन से मदद मिल सकती है, वहां के लोगों को ट्रेन करिए, टीम बिल्ड करिए। और जब आप टीम बिल्ड कर लेंगे तो आप बड़े चुनाव के लिए तैयार हो जाएंगे। और नीचे के चुनाव लड़ना, मैं समझता हूं कि अपनी एनर्जी, अपने समय की बर्बादी होती है। फिर भी अगर आपको लगे कि नहीं मुझे नीचे से शुरुआत करनी है, तो कम से कम अपनी वास्तविक स्थिति को जज कर लीजिए, किसी एक्सपर्ट की राय लीजिए। मेरे पास भी कई लोग आ रहे हैं अपनी सलाह लेने के लिए, आप भी आ सकते हैं। अगर आपको लगे कि मुझे सर से सलाह लेनी है तो आप मेरी टीम से संपर्क करिए, मैं हेल्प करूंगा आपकी। जज करेंगे, आपकी पूरी सिचुएशन को ऑब्जर्व करेंगे, अभी वर्तमान में क्या सिचुएशन है, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी है, कितना पैसा आप खर्च करने वाले हैं, किस तरह के समीकरण वहां पर हैं, उन समीकरणों को अपनी फर्म में कैसे लिया जा सकता है और किस तरह हम ऐसा काम करें कि हम अच्छी तरह से चुनाव जीत पाएं।
क्योंकि चुनौतियाँ बहुत ज़्यादा होंगी और निचले स्तर पर उन चुनौतियों का सामना आपको खुद करना पड़ेगा। ये डायरेक्ट फाइट होगी साहब। विधायक स्तर पर, सांसद स्तर पर ऐसी डायरेक्ट फाइट नहीं होती है। वहाँ पर बहुत सारे लोग आपके लिए काम कर रहे होते हैं और वो कोई व्यक्ति गलत बोल दे, कुछ गलत स्टेटमेंट निकल जाए, कोई गलत बात लग, रख दी गई, सोशल मीडिया का यूज़ करके कुछ ऐसा लिख दिया गया जो शायद ठीक नहीं था, रिलीवेंट नहीं था, तो भी चल जाएगा। लेकिन ग्राम स्तर पर या निचले स्तर पर, ये क्योंकि त्रिस्तरीय पंचायती इलेक्शन का सबसे निचला स्तर ग्राम स्तर है और ये सबसे टफ चुनाव होता है, लोग इसको हल्के में लेते हैं, इसलिए कई बार लोग हार भी जाते हैं और ग्राम स्तर का चुनाव हारने के बाद लोगों की राजनीति भी खत्म हो जाती है सर। क्योंकि मैंने कहा ना, बड़ा चुनाव लड़ा, हार गए तो नीचे आ सकते हैं, लेकिन नीचे ही हार गए तो फिर कहाँ, ना ऊपर जाने का रास्ता है और इससे नीचे की जाने की कोई ऑप्शन नहीं बचती है। तो बहुत सोच समझ करके, और जो लोग पहला चुनाव लड़ रहे हो खासकर से, उन पहले चुनाव लड़ने वालों को तो बहुत ज़्यादा सोच समझ करके चुनाव में उतरना चाहिए। जिनका राजनीतिक घराना है, जिनका फैमिली बैकग्राउंड राजनीति में रहा है, जिनके पिता माताजी या परिवार के मेन परिवार के सदस्य राजनीति में रहे हैं, उन्हें अगर पहला चुनाव बिना तैयारी के लड़ना है, लड़ लें, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उनका तो पारिवारिक राजनीति है, उन्हें तो राजनीति में उतरना ही है। लेकिन जिनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं हो, जिनका फैमिली बैकग्राउंड राजनीति से नहीं हो, जिनके परिवार के जिनके परिवार के कोई सदस्य राजनीति में ना हो, उन्हें कोशिश करनी चाहिए अपना पहला चुनाव बहुत सोच समझ करके लड़ें और कम से कम निचले स्तर का चुनाव लड़ने से पहले बहुत ज़्यादा तैयारी करें। मेंटली प्रिपेयर होना पड़ेगा आपको कि आप इतने नीचे स्तर के चुनाव लड़ने जा रहे हैं, क्योंकि ये नीचे का स्तर, क्योंकि कई लोग क्यों चुनाव लड़ते हैं ग्राम प्रधान का, क्योंकि वहाँ पर ग्राम स्तर पर काम किए जा सकते हैं, पैसा भी अच्छा मिलता है काम करने के लिए, और अगर किसी ने करप्शन करना है, गड़बड़ करनी है, तो उन्हें भी लगता है कि, और कई लोग जो ग्राम स्तर पर ही रह जाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते, उसका भी एक बड़ा कारण ये होता है कि वो वहीं पर उन्हें लगता है कि मेरा काम धंधा चल जाएगा, और अपने जो दो नंबर के या इधर उधर के काम है जिन पे उन्हें लगता है कि कोई दबिश ना पड़े, कोई कंप्लेंट ना करे, तो बेहतर होगा कि वो ग्राम प्रधान बने, और इसलिए वो लोग ग्राम प्रधान खुद बनते हैं या अपने परिवार के किसी व्यक्ति को बनाते हैं। बेहतर ये रहेगा अगर आपकी सोच ऐसी नहीं है, आप इन सब चीज़ों से ऊपर उठना चाहते हैं, तो आप बड़े स्तर का चुनाव लड़ें और नीचे अपनी टीम को तैयार करें। फिर भी मैंने बताया आपको क्या क्या चुनौतियां आएंगी, इन कठिनाइयों के लिए तैयार रहिए, मेंटली प्रिपेयर हो जाइए कि आप एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ने जा रहे हैं। और वैसे भी चुनाव छोटा हो या बड़ा हो, चुनाव युद्ध होता है। जैसे मैंने बताया कि राजनीति और युद्ध में ज़्यादा अंतर नहीं है, रक्तपात के साथ की गई राजनीति युद्ध होता है और बिना रक्तपात किया गया युद्ध राजनीति है। तो युद्ध लड़ने आप जा रहे हैं और निचले स्तर का लड़ेंगे तो सामने वाले को आपकी स्ट्रेंथ, आपकी वीकनेस सब मालूम होगी। तो वहाँ पर रणनीति बना पाना या अपनी कमियों को छुपा पाना या अपनी स्ट्रेंथ बढ़ा चढ़ा के दिखा पाना, वो उतना संभव नहीं होगा। तो मैंने कोशिश की इस वीडियो में आपको गाइड करने की, आगे भी रेगुलरली गाइड करते रहेंगे। कई लोग मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो आप हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। पाँच दस मिनट का कभी भी टाइम चाहिए तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट टाइम मिलेगा, आप बात करिए। फ़ोन पर टेलीफोनिक काउंसलिंग के लिए भी बात कर सकते हैं, आप डायरेक्ट आकर के मिल भी सकते हैं। कभी कोई सवाल हो, डाउट हो, कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम लोग ज़रूर हेल्प करेंगे। और आप लोग रेगुलरली वीडियोस देख रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। आगे भी रेगुलरली आपको गाइड करते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।